Hello everyone, welcome back to my channel Crystal Joyful. मैं हूं Nirmala. आज हम बनाने जा रहे हैं Milk Pudding. बहुत ही simple recipe है और बहुत ही कम चीज़ों में बन जाती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाले सारे vedio के नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो फिर चलिए हम vedio स्टार्ट करते हैं। पहले हमें Milk Pudding बनाने के लिए थ्री एग्स चाहिए। यहाँ पर मैंने थ्री एग का यूज़ किया है। इसे हम एक बाउल में ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। अच्छे से विस्क कर लें ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। नेक्स्ट हम लेंगे half cup powdered sugar, one cup milk add करेंगे। दूध को मैंने अच्छे से बॉईल करके ठंडा करके यहाँ पे यूज़ किया है। One fourth teaspoon vanilla essence डाल देंगे। अब हम इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके ऊपर बबल्स आने चाहिए, तब तक हमें इसे अच्छे से विस्क करना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन हिट कर दीजिए। अभी इसमें अच्छे से बबल्स आ गए हैं। अभी हम एक केक टिन को बटर से या फिर ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। इसे मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। यहाँ पे मैंने इडली के सेट को गर्म होने के लिए रख दिया है। अभी हम इस एग के मिक्सचर को केक के टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे। इडली के सेट में हम इसे डाल देंगे और ऊपर से एक इसे प्लेट से ढक देंगे। इसे हम थर्टी मिनट्स के लिए अच्छे से बेक करेंगे। अभी मैंने Milk Pudding को इडली के सेट से निकाल लिया है। इसे अभी हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा हो जाने के बाद आप इसे फ्रिज में रखिए और इस तरीके से आप सर्व कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने चेरीज़ के साथ इसे सर्व किया है।
अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। इस तरीके से आप भी घर में बनाइए। बर्थडेज़ के लिए, पार्टीज़ के लिए, फंक्शन के लिए आप इस तरीके से बना सकते हो। बहुत ही इजी एंड simple recipe है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you.